तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Army के बारे में, जो कि Indian Army College of Defence Management Secunderabad से वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें कि स्टेनोग्राफर, LDC, Draughtsman, MTS के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी किया गया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट वाइज कितनी वैकेंसी दी गई है, कितना क्वालिफिकेशन होगा, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो इसमें जो यहाँ पर notification जारी किया गया है, ऑफिशियल notification है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं college of defence management Secunderabad से वैकेंसी जारी किया गया है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई है, Draughtsman, stenographer, grade second, LDC और MTS के पोस्ट के लिए वैकेंसी यहाँ पे जारी किया गया है। और इसके बाद नीचे यहाँ पे क्वालिफिकेशन का डिटेल दिया गया है पोस्ट वाइज, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पे दिया गया ड्राफ्टमैन के लिए। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई केवल एक वैकेंसी, जो कि यहाँ पे केवल जनरल के लिए एक वैकेंसी दिया गया है। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया है, आप इसमें ट्वेल्थ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास डिप्लोमा होगा ड्राफ्टमैनशिप में, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए 18 से 27 ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकेंड के लिए। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल तीन वैकेंसी है, जिसमें कि जनरल के लिए दो वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक वैकेंसी दिया गया है। और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया है, आप इसमें टेन प्लस टू यानी इंटरमीडिएट क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपको इसमें टाइपिंग करना होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया डिक्टेशन में जो आपको टाइपिंग करना होगा, आप इसमें दस में टाइपिंग करेंगे, जो कि आपको अस्सी वर्ड पर मिनट आपको टाइपिंग करना होगा। इसके बाद आपको ट्रांसक्रिप्शन में टाइपिंग करना होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया है। अगर आप इसमें इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे तो आप इसमें पचास में टाइपिंग करेंगे, अगर आप इसमें हिंदी में टाइपिंग करेंगे तो आपको इसमें पैंसठ मिनट आपको टाइपिंग करना होगा, जो कि आप कंप्यूटर पर टाइपिंग करेंगे। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा 18 से 27 ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया LDC के लिए, जो कि लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए दिया गया है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल तीन वैकेंसी है, जिसमें कि यहाँ पे जनरल, एससी और ओबीसी तीनों के लिए यहाँ पे एक एक वैकेंसी दिया गया है। और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, आप इसमें इंटरमीडिएट क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस यहाँ पे आपको टाइपिंग करना होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया है। अगर आप इसमें इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो आपको इसमें पैंतीस वर्ड पर मिनट टाइपिंग करना होगा। अगर आप इसमें हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो आपको इसमें तीस वर्ड पर मिनट आपको टाइपिंग करना होगा, जो कि आप इसमें कंप्यूटर पर टाइपिंग करेंगे और दस मिनट आपको टाइपिंग करना होगा। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा अठारह से सत्ताईस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया गया MTS के लिए, जो कि यहाँ पे दिया गया multitasking staff office and training से यहाँ पे दिया गया है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल छः वैकेंसी है, जिसमें कि यहाँ पे जनरल के लिए तीन वैकेंसी, ओबीसी के लिए एक वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस के लिए एक वैकेंसी और फिजिकल हैंडीकेप के लिए एक वैकेंसी दिया गया है। और इसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा, केवल आप टेंथ यानी मेट्रिकुलेशन क्वालिफाई होंगे तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके लिए जो आपके पास एज लिमिट दिया गया है अट्ठारह से पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसमें आपको एज में छूट भी दिया जाएगा, जो कैंडिडेट एससी या एसटी होंगे उनको इसमें पाँच वर्ष का छूट मिलेगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और जो कैंडिडेट ओबीसी के होंगे उनको यहाँ पे तीन वर्ष का छूट मिलेगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको दिया गया है सिलेक्शन प्रोसेस की यहाँ पे जानकारी दी गई है, जिसमें कि यहाँ पे दिया गया जिनका भी यहाँ पे एडमिट कार्ड जारी होगा, सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट क्वालिफाई करेंगे, इसके बाद आपका स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट कराया जाएगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए जानकारी दिया गया है। इसमें जो आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, केवल आप इसमें ऑफलाइन मोड से फॉर्म को फिलअप करेंगे, जिसके लिए यहाँ पे आपको दिया गया कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, उसके लिए यहाँ पे डिटेल जानकारी दिया गया है। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया है, जब आप इसमें फॉर्म फिलअप करेंगे, फिलअप करने के बाद इसके बाद जो आप इसमें इन्वलप लगाएंगे, इन्वलप के ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप। इसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे आप इसमें Draughtsman, stenographer, LDC, MTS आपको पोस्ट का नेम देना होगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको दिया गया एड्रेस, इसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको बताया गया आप इसमें सेपरेट एप्लीकेशन भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी आप इसमें एक से अधिक पोस्ट के लिए भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, लेकिन आपको सभी के लिए अलग अलग फॉर्म फिलअप करके सेंड करना होगा। इसके बाद नीचे आपको जानकारी दिया गया है इसका जो लास्ट डेट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए, जब इसका नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या डेक्कन न्यूज़पेपर में आएगा तो आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी कर दिया गया है। तो मैंने इसका फॉर्म फिलअप करने के लिए भी अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं वीडियो को कैसे आपका इसको फॉर्म फिलअप करना होगा, कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी के लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको फॉर्म दिया गया है, इसी फॉर्म को फिलअप करके आपको सेंड करना होगा। और इसमें आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए कोई भी शुल्क नहीं देना होगा। ये जो फॉर्म जारी किया गया है सभी के लिए यहाँ पे फीस फ्री दिया गया है। तो नोटिफिकेशन की जानकारी और फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप बिल्कुल फ्री में application form को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ में आप नोटिफिकेशन की डिटेल जानकारी को चेक कर पाएंगे। अगर कोई जानकारी चाहिए तो आप comment कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जानकारी दे दूंगा। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को लाइक है तो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।